आज हमने तैक किया है कि कॉंग्रेस पार्टी अपना कंपैन काम किया दिल से, कॉंग्रेस सरकार फिर से के नाम से 16 अक्टूबर से शुरू करेगी और शुरूवात हम के अंदर सरकार की वादा खिलापी ERCP के उपर जो हुई है इस कारण से हम उब्दे को प्रमुक्ता के साथ लेते वे 12 जिले में हम हमारी शुरूवात 16 अक्टूबर से करेंगे एक दिन में हम दो जिले लेंगे और 13 जिलो में हम हर जिले में एक बड़ी मीटिंग जो तकरीबन एक लाख लोगों की होगी पोधी की किसी भी मीटिंग से ज्यादा होगी किसी भी एक मिटिंग को ले लीजिए उससे बहुत ज्यादा बड़ी होगी और तब तक हम परसु से उन 13 जिलों में इर सीपी के उपर वादा खिलापी के लिए जंजागरन अभियान प्रतेक मंडल स्तर के उपर हम चलाएंगे हर बूत की लोग मंडल के उपर आकर के करेकरम करेंगे हमारा जो वर्रूम है यहां से जो सेंट्रल टीम हमारी जो बैटी है वो उन जो वरक्टने की नारे जंडे पोश्टर सब के साथ में जंजागरन अभियान करेंगे 15 तारिक को नवरात्रा स्थापना है 16 तारिक से हम लोग इस इर सीपी की वादा खिलापी को प्रमुक बुदा लेते विए हम उन 13 जिलों में 12 जिले से इसकी शुरुआत करेंगे हमारे पास कहने के लिए जंटा को पताने के लिए बहुत कुछ है और इतना है कि राजस्तान की इतियास में 70 साल में जितना काम नहीं हुआ उतना काम हमारी सरकार ने राजस्तान के लोगों के लिए किया है चाहे आप development के work ले लीजिए, आनके चलिए कि हमारी योजनाओं का बहुत बड़ा प्रभाव जनता के उपर है, एंटिकमेंसी जीरो के बराबर है, भारतिय जनता पार्टी में आपसमें दुनिया बर्की फूट है, और वो जो परिवर्तन यात्रा निकाल रहे हैं, वो परिवर्तन यात्रा पहले वसुंद्रा राजे जी के पोस्टर हटाने से लेकर के सुरुवात हुई, फिर उनको उनका राजी एक परिवर्तन जो यात्रा निकाल रहे हैं, इसका मूल है जेंटा है कि वसुंद्रा राजे जी पूर्व विधाई की रूब में अपना नाम नामित करें, तो मैं समझता हूँ कि ये परिवर्तन खुद में ही करने में लगे हैं, देश के प्रधान मंतरी जी को बार राजस्तान में आकर के ये क्याना पढ़ रहा है, कि हमारा कोई चैरा नहीं होगा, किसी के मुक्टे पे नहीं लड़ा जाएगा, कमल का फूल होगा, अरे भाई, कमल का फूल तो दिखा ही नहीं, यहां तो आपस में मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री के मुंहेरिलाल सपने और आठ तस उमीद्वार बढ़े बटे थे अमित साहजी और नडढ़ा जी को आकर की यह कहना पड़ा कि आप मूंख्यय-मंत्री बढ़ना चौड़ो आप अपनी चिंता चोड़ो अपने लोगों की चिंता चोड़ो पार्टी की चिंता करो पार्टी दर रसातल में जा रही है तो इससे बड़ी कोई बात नहीं हो सकती आप बताईए कि क्या उनकी जो सूची ती देश की प्रधानमंत्री की अध्यक्सता में जब कमेटी बैड जाए पूरी टोप लेवल के नेता बैड जाए और उसके बाद में बचकानी हरकत हो जाए इसका मतलब है कि यह ने तो यूनाइट है ने इनका कोई वीजन है ने इनके पास में राजस्तान में जो एकियासिक काम हुए है असो गैलोजी के नेत्रितों में सरकार ने जो काम क रहे बेपरली प्रिष्टाचार अपराद कि या बात कर रहे हो इससे बड़ा अपराद हो सकता है कि उत्तर प्रदेश में एक ग्रह देश के ग्रह राज्य मंत्री का बेटा किसान की हत्या करते हो वह आज की तारिक में बैटा रहे है क्या पूसंत सिंग जो है वो उसके और वो भी आज की तारिक में वहीं एंपी बैठा है क्या लोग सभा में किस तरह कि अबद्र एसन से दिये बासा का उप्योग वो जो एक गूजर है क्या नाम है उनका विदूडी जी वो बोलें उसको राजस्तान में बेजा गया चला करके टॉंक में परबारी बना के कि व काम अगर झाल किया है लोगों को पाइदा मिला है लोग चाते हैं तो हम कीर रिपीट होंगे मेरा ऐसा मानना है कि हम सब यूनाइट हैं जंता में पहुत अच्छा उटसा कँंगरेंस के प्रतिय और रावल गान्दी जी प्योफे चार जार किलोमेटर यात्रा की है उसके बाद में तो कुछ बचा ही नहीं आप देखिए कि लोग कॉंग्रेस को और कॉंग्रेस के नेत्रीतों को प्यार करते हैं वो यह कि 2023 में हमको रिपीट करना चाहते हैं अगर जाएंगे लोग जब अफरादी कोई बयान आएगा तो कराएंगे बड़ यह चाहते ही हैं यह चाहते ही हैं कि इनको गवराठी राहुल गांदी के नेत्रीत में से हैं पहले एक बात बताओ मोधी जी में बात करना चाहता हूं कॉंग्रेस पार्टी एक पार गेर गांदी को राश्ट यह चाहते में मान जाऊंगा तो आप तो मांने चाहिए संथा से अड़ जाना चाहिए हमारे तो घंगे साफ बन गए इलेक्टेट बन गए और हम सब के नेता मां जाना चाहिए लेकिन दूसरा जूमला तार प्रता करोना काल में अपनी गेलो सरकार ने जो काम किया एक बार मोदी जी ने भी आकर उसकी तारिफ और अब मीटिंग में कह रहे हैं कि गेलो सरकार को जीरो नंबर नहीं तो दो स्टेटमेंट वो बहुत अच्छा कि गेलो जी को कहिए मैं योजनाय बंद नहीं करूंगा वरना वो योजनायों को अच्छा बता करके यह कहा है कि हम बंद नहीं करेंगे लेकिन उनकी बात पर जनता विश्वाज नहीं करती तूंकि वो करते कुछ है करते कुछ है कि हमारे गोगी साथ का फोन आया था वो एक-दो दिन में जब भी स्क्रीनिंग कमेटी के चैर्मेन और मेंब आएंगे करने हमारे में बीजेपी वाली सी बात नहीं हम सब तयार है जब हमारी स्क्रीनिंग कमेटी आएगी उससे पहले हम करकर के उनको स्क्रीनिंग कमेटी को हमारा फैनल जो भी जो अपने करेंगे और जब भी हमारा किंद्री नेत्रित्व है किंद्री चुनाव समीथी के लिए समय देगा वो जाकर के और हमारी लिस्ट आजे ऐसा नहीं होगा बीजेपी की तरह है कि पोटु तो दिगादी मोदी जी बैठें और सारी जो है जो है निस्टे फाइनल कर रहे हैं और बुझे लिस्टों का गाईब हो गए वो जिनके नाम है अक बार में वो ही पूझ रहे हमारा क्या होगा मुझे पूझ रहे हैं मैं बार बार केते थे कि संग भारतिये जनता पार्टी के उपर हावी हो गया है वो अपनी बात थोपना चाहता है और थोप करके डिक्टेटर कर रहा है यही तो प्रजातंत्र पर ठीक नहीं कि चुना हुआ जन प्रतिनिदी तो कोई बात करे लेकिन बिना चुना हुआ जन प्रतिनिदी चुनेवे जन प्रतिनिदी को टिक्टेट करता है और अपनी बात मना करके यहां पर जीस तरीके का बातावन पैदा करता यह ठी अख्षा करते हैं, वह सचप्रतिशत हमारी सरकार दें, जो हमारा गोशनापत्र था, उसको भी हमने 98% यारी 2% ऐसी चीजे हैं, जो टेक्निकली हो नहीं पाई, बाकी 98% हमने जन्द गोशनापत्र पूरा किया है और आगे के जन्द गोशनापत्र हमारा जो बनेगा, उसके ल हुआ है इस हो भी उसका एक बहुत बड़ा हमारहा आधार होगा और उसको ले कर क्योंकि हमने पहले वाला लागू कर दिया प्लस हमने जनतागी राज से हम लोग गोश्णा पत्र बना रहे हैं